भारत और न्यूजीलैंड के बीच 18 जून से होने वाले पहले वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल को लेकर आईसीसी क्रिकेट काउंसिल ने अपना फैसला सुना दिया है। आईसीसी का कहना है कि मैच ड्रॉ या टाई रहने पर इसका फैसला अलग से नहीं किया जाएगा, बल्कि दोनों टीमों को ही संयुक्त रूप से विजेता माना जाएगा। फाइनल साउथहैम्पटन के द राइजिंग बॉल मैदान पर 18 से 22 जून तक खेला जाएगा। आईसीसी ने इसके लिए पहले ही रिजर्व डे की घोषणा की थी। काउंसिल का कहना है कि बारिश से बाधित होते समय के लिए 23 जून को रिजर्व डे के तौर पर रखा जाएगा। इससे पाँच दिन का खेल पूरी तरह से खेला जा सकेगा। आईसीसी ने बताया कि रिजर्व डे को लेकर फैसला रेफरी लेगा। वहीं आईसीसी ने कुछ नियमों में बदलाव करते हुए बताया है कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच final grade A Duke ball से खेला जाएगा। इंग्लैंड और वेस्टइंडीज के बीच इसी बॉल से खेला जाता है, जबकि भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका जैसे देशों में एसजी बॉल का इस्तेमाल होता है। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड में मैच के लिए कुकुम्बरा बॉल का प्रयोग किया जाता है। इसके साथ ही आईसीसी ने यह भी स्पष्ट कर दिया है कि फरवरी में डिसीजन रिव्यू सिस्टम यानी डीआरएस और एम्पायर कॉल को लेकर किए गए फैसलों को भी जारी किया जाएगा। भारत की ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज के दौरान डीआरएस काफी विवाद में रहा था। इसमें एलबीडब्ल्यू पर एम्पायर्स कॉल को लेकर काफी सवाल उठे थे। साथ ही डीआरएस के नियमों पर दोबारा विचार करने की मांग उठने लगी थी। इसी पर आईसीसी ने मार्च में एम्पायर्स कॉल को जारी रखने पर फैसला किया था। इसके साथ ही आईसीसी और cricket board committee DRS review के नियमों में कुछ बदलाव किए हैं। एक नियम के मुताबिक एलबीडब्ल्यू रिव्यू के लिए विकेट जोन की ऊंचाई को बढ़ाकर स्टंप के सबसे ऊपरी छोर तक कर दिया गया है। इसका मतलब यह है कि अब रिव्यू लेने पर बेल्स के ऊपर तक की ऊंचाई पर गौर किया जाएगा। अगर बॉल का 50 फीसदी हिस्सा बेल्स के ऊपरी हिस्से को मिस कर रहा होगा तो उसे एम्पायर्स कॉल दिया जाएगा। वहीं पहले के नियम में वेल्स के निचले हिस्से तक की ऊंचाई पर गौर किया जाता था, यानी अगर गेंद का 50 फीसदी हिस्सा बेल्स के सबसे निचले हिस्से को छू रहा था तो एम्पायर्स कॉल होता था। नए नियम से विकेट जोन की ऊंचाई बढ़ा दी जाएगी। दूसरे बदलाव की बात करें तो आईसीसी ने एलबीडब्ल्यू के रिव्यू को लेकर किया है। इसके मुताबिक एम्पायर्स के फैसले पर रिव्यू लेने से पहले खिलाड़ी एम्पायर्स से बातचीत कर सकेगा और साथ ही ये भी पूछ सकेगा कि क्या बल्लेबाज ने गेंद को खेलने की सही कोशिश की थी या नहीं। इससे उसे रिव्यू लेने में आसानी होगी और रिव्यू बर्बाद नहीं होगा। तीसरे बदलाव की बात करें तो आईसीसी ने शॉर्ट रन को लेकर किया है। नए नियम के मुताबिक शॉर्ट रन का फैसला टीवी एम्पायर करेंगे। आईसीसी ने बयान में कहा है कि थर्ड एम्पायर रिप्ले में इसकी समीक्षा करेंगे। अगर कोई गलती होती है तो अगली गेंद फेंके जाने से पहले इसकी जानकारी फील्ड एम्पायर को दी जाएगी। स्पोर्ट्स डेस्क, khel varta।